Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में हम class10th इंग्लिश के लिए जो सीरीज चल रही है उसकी जो दूसरी जो बुक है जिसका नाम है footprints without feet, उसके first chapter Atriumphofsurgery के question answer हम देखेंगे। और इसके राइटर हैं जेम्स हेरियट। आप सभी को पता है कि इस कहानी में एक बहुत ही अमीर महिला है जिसका एक पेट डॉग यानी कि पालतू कुत्ता है और अधिक खिलाने की वजह से वो कुत्ता बीमार पड़ जाता है। और फिर उसके बाद इस, अ, कहानी में एक डॉक्टर है, अ, उनका नाम है डॉक्टर हैरियट। तो वो उस कुत्ते की हालत को देख करके उस अमीर महिला से कहते हैं कि आपको इसको स्ट्रिक्ट डाइट पर रखना चाहिए, मतलब कि इसको आपको कम खिलाना चाहिए और इसको एक्सरसाइज करानी चाहिए ताकि इसकी हालत इस तरह से ना हो। लेकिन फिर भी कोई ध्यान नहीं देता है और आखिरकार उस कुत्ते को, अ, जो डॉक्टर जेम्स हेरियट है, इनके, अ, जो सर्जरी, इनका जो हॉस्पिटल है उसमें उसको ले जाना पड़ता है और पंद्रह दिन तक डॉक्टर की निगरानी में वो रहता है। डॉक्टर उसे, अ, भोजन दो दिन तक नहीं देते हैं, सिर्फ पानी देते हैं। वो बाकी कुत्तों के साथ वो वहाँ पर दौड़ भाग जब करता है तो वो ठीक हो जाता है। तो ये पूरी स्टोरी है और बची कुची बातें आपको इस question answer से जो हम देखेंगे इनसे समझ में आ जाएगी। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Why is Mrs Pumphrey worried about Tricki? Tricky उस कुत्ते का नाम है कि मिसेस पंफरी जो कि वो महिला है वो, अ, ट्रिकी के बारे में चिंतित क्यों है या क्यों थी। ठीक है, अगर आपको एग्जाम में आएगा तो हो सकता है वाई वाज आ जाए आपको, तो ठीक है जरा इसको देखते हैं। अ, Mrs Pumphrey was worried about Tricki, कि मिसेस पंफरी ट्रिकी के बारे में चिंतित थी बिकॉज क्योंकि he would not eat anything, वो कुछ खा नहीं रहा था। He refused to eat his favourite dishes and had bouts of vomiting, कि वो अपना प्रिय भोजन भी खाने से मना कर रहा था और लगातार छो-, थोड़े-थोड़े समय पर उल्टियाँ कर रहा था। बाउट्स ऑफ वोमिटिंग मतलब बार-बार उल्टियाँ कर रहा था। ठीक है, he spent all the time lying on the rug and panting, पूरा दिन वो अपने बिस्तर पर ही लेटा रहता और हाँफता। पांटिंग मतलब कि हाँफना, ठीक है, यानी कि वो बीमार हो गया था, इसलिए मिसेस पंफरी चिंतित थी। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। दूसरा क्वेश्चन है how did Mrs Pumphrey and her servant behave when Tricki was being sent to the surgery.
कि जो मिसेस पंफ्री है और उनके जो सेवक है, बहुत अमीर महिला थी तो उनके सेवक भी थे बहुत सारे, उन्होंने किस प्रकार का बर्ताव किया जब ट्रिकी को सर्जरी ले जाया जा रहा था, यानी कि जब अस्पताल ले जाया जा रहा था ट्रिकी को, तब मिसेस पंफ्री और जो उनके नौकर है वो किस तरह का बर्ताव कर रहे थे, ठीक है। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा the entire staff was roused, mad, rushed in and out bringing his day bed, ठीक है, नाइट बेड, कुशन्स मतलब क्यूशंस, टॉयस, ठीक है, पूरा का पूरा स्टाफ जो है वो दौड़ भाग में लगा हुआ था। जो महिलाएँ हैं, जो नौकरानियाँ हैं, वो क्या कर रही थी, वो अंदर जा रही थी, बाहर आ रही थी, क्या कर रही थी वो, उसका दिन का बेड, उसका नाइट का बेड, उसके क्वेश्चंस, ठीक है, उसके मतलब यानी कि उसके जो तकिए हैं और उसके जो खिलौने उनको वो ला रही थी, ठीक है, वो सब वो मारुति में जमाना चाहती है ताकि डॉक्टर अपने साथ ये सारी चीज़ें भी ले जाए। एवरीबडी वाज इन टीयर्स, हर कोई रो रहा था। Mrs Pumphrey gave a desperate cry when Tricki was sent to surgery. Mrs Pumphrey भी रो दी जब ट्रिकी को अस्पताल ले जाया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये थर्ड क्वेश्चन है, यहाँ पर भले ही दो लिखा हुआ है लेकिन आप ये तीसरा समझना, ठीक है, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है। Why was doctor Herriot confident that Tricki will be in hospital soon? कि जो डॉक्टर हेरियट थे जब उन्होंने ट्रिकी को बाहर देखा था मिसेस पंफ्री के साथ, तो ट्रिकी को देख करके उन्हें ये कॉन्फिडेंस, ये वो कॉन्फिडेंट कैसे हो गए थे कि ट्रिकी को तो अस्पताल ले जाना ही पड़ेगा। तो देखते जरा इसका उत्तर। Doctor Herriot was confident, doctor Herriot को पूरा विश्वास था कि Tricki will be in hospital soon because Tricki was tottering slowly in the house, क्योंकि ट्रिकी बहुत ही धीरे चल रहा था, ठीक है, बहुत डुलमुल तरीके से चल रहा था वो। Tricki was fat as a bloated sausage and his eyes grew red, कि ट्रिकी किसी, आप कह सकते हैं कि किसी फूले हुए मांस की भांति हो गया था और उसकी आँखें लाल हो गई थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा वो मोटा हो गया था। He was not eating anything, वो कुछ खा नहीं रहा था। Not even his favourite dishes and besides he had bouts of vomiting. ना तो वो कुछ खा रहा था, ना अपना प्रिय भोजन वो कर रहा था, और इसके अलावा वो उल्टियाँ भी कर रहा था, ठीक है। तो उनको पूरा यकीन था कि इसको हॉस्पिटल में ले जाना ही पड़ेगा। अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन, ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए मैं सीरीज सही कर देता हूं आपके लिए।
हाँ तो ये देखिए मैंने ठीक कर दिया है, फोर्थ क्वेश्चन हो गया आपका, ठीक है। और क्या मतलब है इसका कि वाट सजेशंस, क्या सुझाव दिए गए डॉक्टर हेरियट के द्वारा मिसेस पंफरी को शुरुआती दौर में, ठीक है। यानी कि जब शुरुआत में जब एक बार और डॉक्टर मिल लिए थे मिसेस पंफरी से और उस ट्रिकी को देखा था, तो डॉक्टर ने कुछ सुझाव दिए थे कि आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि इसको भर्ती ना करना पड़े, ठीक है। तो देखते हैं जरा, Doctor Herriot suggested Mrs Pumphrey to cut down on the sweet things and not to give extra food to him. कि डॉक्टर हेरियट ने सजेशन दिया मिसेस पंफरी को कि इसकी मिठाई कम करो, cut down on the sweet things, मीठी चीज़ें कम करो और इसको एक्स्ट्रा भोजन ना दिया जाए। He also suggested her to give him more exercise, और उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि इसको ज़्यादा एक्सरसाइज करवाई जाए and keep him on a very strict diet, और इसको एक स्ट्रिक्ट डाइट पर रखा जाए। स्ट्रिक्ट डाइट पर मतलब कि इसको ज़्यादा किसी भी कीमत पर खाने ना दिया जाए, ठीक है। अब देखते हैं fifth question, why was the narrator shocked at Tricki's appearance, कि कहानीकर्ता ट्रिकी की हालत देखकर क्यों चौंक गया। देखिए कहानीकर्ता कौन है इसमें, डॉक्टर हेरियट ही है, वही कहानी सुना रहे हैं। तो देखिए Doctor Herriot was shocked at Tricki's appearance because he had become hugely fat. Doctor Herriot Tricky की हालत देखकर चौंक गए क्योंकि वो बहुत मोटा हो गया था। His eyes looked bloodshot and rheumy, उसकी आंखें लाल हो गई थी और उनमें से पानी बह रहा था। And his tongue lolled from his jaws, और उसकी जो जबान है वो जबड़ों से बाहर लटक रही थी। He could walk with difficulty, वो बड़ी मुश्किल से चल पा रहा था, ठीक है, इसलिए वो उसकी हालत देख करके चौंक गए। फिर अगला क्वेश्चन है, why was Doctor Herriot worried about Tricki, कि डॉक्टर हेरियट जो थे वो ट्रिकी के बारे में चिंतित क्यों थे। यही कारण है सारे कि देखिए वो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था, इसमें भी वही बात आ जाएगी कि the narrator was worried about Tricki because he had become tremendously fat, वो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था। He looked like a bloated sausage with a leg at each corner, वो किसी फूले हुए मांस की भांति लग रहा था, जैसे कि उसके मांस के हर कोने पर एक पैर पैर है, यानी कि वो किसी मतलब चिकन जैसा वो लग रहा था, ठीक है। His eyes were blood red, उसकी आंखें लाल हो गई थी। He was sure that he will be soon in hospital, doctor को यकीन था कि जल्दी ही हॉस्पिटल में ये, ये जो कुत्ता है वो होगा, ठीक है। अब कुछ लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है जो आपको तीन अंक में आते हैं, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है, in the end of the lesson Mrs Pumphrey says this is a triumph of surgery, why.
कहानी के अंत में मिसेस पंफरी कहती है कि ये शल्य चिकित्सा की जीत है, सर्जरी की जीत है, ऐसा क्यों? तो देखते हैं जरा, Mrs Pumphrey thought that the dog's recovery was a triumph of surgery. Mrs Pumphrey का ये विचार था कि जो डॉग जो ठीक हुआ है, कुत्ता जो ठीक हुआ है, शायद ये सर्जरी की वजह से हुआ है। Because in two weeks, क्योंकि दो, दो हफ्तों में यानी कि पंद्रह दिन में Tricki had recovered completely, Tricky पूरी तरह ठीक हो गया था। And had been transformed into a hard muscled animal, और बहुत ही अच्छे, अ, जानवर के रूप में, हार्ड मसल्ड मतलब बिल्कुल प-, ठीक हो गया वो, फिट हो गया वो। When Tricki saw हर, जब ट्रिकी ने उसको देखा, it leaped into her lap and licked her face. जब ट्रिकी ने उस महिला को देखा, अपनी मालकिन को देखा, तो वो उछल करके उनकी गोद में चला गया था, ठीक है, और उनके चेहरे को लिक यानी कि वो चाटने लग गया था। She was so excited that tears started rolling out of her eyes. वो इतनी खुश थी उस कुत्ते को देख करके, तो उनकी आंखों से आंसू निकल आए थे। She declared Tricki's recovery a triumph of surgery to express her happiness and gratitude towards the doctor. और उन्होंने खुशी खुशी में ये जो ट्रिकी जो ठीक हुआ, अपनी कृतज्ञता प्रकट करने के लिए डॉक्टर को कहा कि ये तो किसकी जीत है, ए ट्रम्प ऑफ सर्जरी, ये तो सर्जरी की जीत है। अपनी खुशी प्रकट करी इस तरह से उन्होंने, और कृतज्ञता किसका मतलब है, ग्रेटिट्यूड, ठीक है, आभार प्रकट किया डॉक्टर के प्रति। अगला क्वेश्चन है, distinguish between Mrs Pumphrey's method and Mister Herriot's method in looking after the dog. Whose method could be regarded the better of the two and why. कि आपको अंतर बताना है कि मिसेस पंफरी कैसे उसको देखभाल कर रही थी कुत्ते की और डॉक्टर हेरियट कैसे कर रहे थे, किसकी मेथड ज़्यादा अच्छी है और क्यों। देखिए मिसेस पंफरी तो केवल खिलाए जा रही थी, वो और बीमार हो रहा था, उनको लग रहा है कि इसको और कमी है, अ, पोषण की, तो वो और खिलाई जा रही थी, विटामिन की कमी है वो और उनको खि-, उस कुत्ते को खिला रही है। लेकिन डॉक्टर हेरियट देखकर समझ गए कि कुत्ता बीमार है, इसको कम खिलाना चाहिए, सिर्फ पानी देना चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं जरा, Mrs Pumphrey loved Tricki. Mrs Pumphrey Tricki को बहुत प्यार करती है, हर पेट डॉग उनका पालतू, अ, जानवर है वो, वेरी मच बहुत ज़्यादा प्यार करती है। When she found that Tricki was no more active and energetic, जब ट्रिक, जब उन्होंने पाया कि उनका कुत्ता जो ट्रिकी है वो तो एक्टिव नहीं है और उसमें कुछ एनर्जी नहीं बची है, she tried to give more nutrients in his food to make him more energetic. तो मिसेस पंफरी ने कोशिश करी कि ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वो मैं इसको दूं भोजन के जरिए ताकि ये एनर्जेटिक हो जाए।
But she was not giving him exercise, लेकिन वो उसको अभ्यास नहीं करवा रही थी, दौड़ भाग नहीं करवा रही थी उस कुत्ते को। While Mister Herriot found out the main cause of illness, जबकि जो मिस्टर हेरियट थे उन्होंने सही कारण पता किया उस बीमारी का, ठीक है, उस बुखार का। He gave him a controlled diet, उन्होंने एक संतुलित और नियंत्रित भोजन उसको दिया। And recovered him from lethargy caused by over eating and excessive fat, और उसको उस प्रॉब्लम से ठीक किया जो ज़्यादा खाने की वजह से या अतिरिक्त वसा की वजह से उसको हो गई थी, यानी कि वो जिस प्रकार से बीमार हुआ था उसको उन्होंने कंट्रोल डाइट के जरिए ठीक कर दिया। So Mister Herriot method could be regarded better of two as he understood the cause and remedy of the disease. इसलिए मिस्टर हेरियट की मेथड को हमें अच्छा मानना होगा क्योंकि उन्होंने कारण को समझा और उसके बाद उपचार किया, ठीक है, उस रोग का, ठीक है। अब अंतिम प्रश्न है कि what treatment was given to Tricki by doctor Herriot, क्या उपचार दिया गया ट्रिकी को डॉक्टर हेरियट के द्वारा। तो देखिए जरा, Tricki's main problem was his greed for food. Tricky की मुख्य जो समस्या ये थी कि उसको भोजन का बड़ा लालच था, जब भी उसको दिया जाता वो खा लेता। फॉर टू डेज, दो दिन तक doctor Herriot gave no food but plenty of water to the dog. दो दिन तक तो डॉक्टर ने उसको भोजन दिया ही नहीं, सिर्फ पानी दिया। On the first day Tricki lay motionless on the carpet. पहले दिन तो ट्रिकी कारपेट पर ऐसे ही पड़ा रहा, लेटा रहा। ऑन द सेकंड डे, दूसरे दिन he started showing some interest in his surroundings. दूसरे दिन उसने अपने आसपास की चीज़ों में कुछ इंटरेस्ट लेना चालू किया। On the third day he began to whimper when he heard the dogs in the yard. और तीसरे दिन उसने गुर्राना, ठीक है, और भौंकना भी थोड़ा थोड़ा स्टार्ट किया जब उसने आसपास अपने कुत्तों को, दूसरे कुत्तों को देखा या सुनो सुना। फ्रॉम देन ऑन, और उसके बाद से तो हिज प्रोग्रेस वाज रैपिड, उसकी रिकवरी जो थी वो तेज ही हो गई, मतलब बहुत तेज हो गई, वो जल्दी जल्दी ठीक होने लगा। He started for his share of food and hunting rats at night. फिर तो वो भोजन के लिए मेहनत करने लगा और रात्रि को वो शिकार भी करता चूहों का, ठीक है। तो इस तरह से चैप्टर हो गया। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आपको वीडियो को लाइक जरूर करना है, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। ये सीरीज जारी रहेगी। Thanks for watching this video.